अक्सर हम सीमेंट की क्राफ्ट्स बनाते हैं बट वो बहुत ज़्यादा भारी होती हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको light weight cement की क्राफ्ट बनाकर दिखाने जा रही हूँ, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। Hello everyone, welcome to Poonam's Crafteria and yard. यहाँ पर हम दो मोल्ड्स का यूज़ कर रहे हैं, दोनों प्लास्टिक के हैं, और इन पर हम अब डालेंगे थोड़ी सी गीली करके सैंड। हम थोड़ा सा इसको गीला इसलिए कर लेते हैं ताकि वो इनकी शेप में आ जाए और easily एक मोल्ड बन जाए। अब हम बहुत स्लोली नीचे से शीट को निकाल लेंगे और हम मोल्ड को भी बहुत आराम से निकाल लेंगे। अगर आपका इसमें कोई क्रैक आ जाता है तो don't worry, आप इसको हल्के हल्के रिपेयर कर कर ठीक कर सकते हैं। इसी तरह से अब हम, अ, जो पीछे के पॉट्स की शेप है वो देते जाएंगे और सेम ऐसे ही प्रोसेस करते जाएंगे। ये हमारा पॉट बन रहा है और आगे जो हमने बनाया है ये हेड है Caterpillar का। अब हम अंदर से इसकी शेप को मेंटेन कर लेंगे और दोनों का जो लेवल है हाइट का वो बराबर रखेंगे, क्योंकि हमारा हेड है आगे और पीछे हमारा पॉट है, तो ये सेम लेवल पर आना चाहिए। जैसे कि ये देखिए, इस तरह से सबको मेंटेन करते चलना है। और सीमेंट हम यूज़ करने वाले हैं इसलिए यहाँ से सारे रेता को भी क्लीन कर लेंगे और बीच का जो हमारा डिस्टेंस है वो भी हम मेंटेन रखेंगे। तो इस तरीके से अब हम सारे पॉट्स की शेप को बना लेते हैं। ये हमने हेड का ऊपर का पार्ट बनाया है और नीचे के पार्ट को हमने पूरी बॉडी के साथ अटैच कर लिया है। अब हमने सीमेंट का एक घोल बना लिया है जिसमें हमने सिर्फ सीमेंट का यूज़ किया है और पानी का। थोड़ा सा हमें इसे वाटरी रखना है ताकि सीमेंट बहुत अच्छे से स्प्रेड हो सके। और अब बहुत लाइट हाथ से हमको इसको स्प्रेड करना है पूरे में और अच्छे से कवर कर देना है। ये हमारा पहला कोट है इसका, तो ये बहुत ही लाइट वेट होना चाहिए। इसी तरीके से अब हम पूरी की पूरी बॉडी में इसका घोल लगाते जाएंगे और आराम से स्प्रेड करते जाएंगे। अब जैसे कि फर्स्ट कोट हमने कर दिया है और हल्का सा ये सूख चुका है। थोड़ा सा सूख जाने के बाद इस पर हम ये वायर्स का यूज़ कर रहे हैं इनको अटैच करने के लिए, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट कोट है तो इसी के अंदर हमारा अटैच होना चाहिए वायर। बहुत ज़्यादा अंदर आप कर देंगे वायर को तो वो पॉट में से नज़र आएगा और चुभ जाएगा, इसलिए हमें बिल्कुल इनके संग हल्का हल्का अटैच करते जाना है।
ये मैं एक वुडन स्टिक का यूज़ कर रही हूँ। इसके दो पर्पस हैं कि एक तो इसमें ड्रेनेज होल करने के लिए और दूसरा कि हमें किस लेवल तक इसकी सीमेंट की हाइट को ऊपर लेके जाना है। तो इस तरीके से हमारा फर्स्ट कोट जो है इसको अब हमने पूरा कर लिया है और ये अच्छे से सूखने के लिए आप छोड़ देंगे पूरे एक दिन के लिए। और बीच-बीच में इनकी स्टिक्स को थोड़ा सा घुमाते रहिए ताकि ये स्टिक ना हो जाएं। अब हम सेकंड कोट की तैयारी कर रहे हैं। इसके लिए मैंने लिया है सीमेंट और बजरी। बजरी को हमने छान कर बारीक कर लिया है और बजरी जो घर के मटेरियल में यूज़ की जाती है उसे हम बजरी कहते हैं, यानी कि डस्ट। डस्ट एंड सीमेंट का हमने रेशियो लिया है टू इस टू टू। अब हमारा सेकंड कोट है तो इस पर हम अच्छा एक लेयर चढ़ा देंगे ताकि ये मजबूत बन जाए, क्योंकि मेन जो हमारा कोट है वो यही वाला होता है। तो हमें इसकी शेप को मेंटेन करते हुए इस पर सीमेंट लगाना है। एक्सेस सीमेंट बिल्कुल भी नहीं लगाना है क्योंकि हमारा ये लाइट वेट Caterpillar बन रहा है। तो आप देखिए कितना अच्छा शेप आया है हेड का। अब हम हेड से बॉडी को जोड़ते जा रहे हैं, तो उसके लिए हम थोड़ा सा और वायर का यूज़ करेंगे ताकि इसकी जो मजबूती है वो अच्छे से बनी रहे। सेम इसी तरीके से अब हम सारे पॉट्स को बनाते जाएंगे। अब हम जो हमारा ऊपर का हेड का पोर्शन है उस पर हम एंटीने को फिक्स कर लेंगे। तो इसके लिए भी सेम वही प्रोसेस है, बस इसको अच्छे से आपने फिक्स करना है और बिल्कुल सीधी रहनी चाहिए इसकी शेप, इसका ध्यान रखेंगे। और वैसे ही हेड का पोर्शन बना लेंगे जैसे कि हमने लोअर हेड का पोर्शन बनाया था ना। अब हमारा सेकंड कोट भी कंप्लीट हो गया है और सबकी शेप आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट आई है। सबके लेवल का भी हमें ध्यान रखना है और साथ के साथ इन स्टिक्स को भी घुमाते रहना है। और अब ये अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब हम सारी स्टिक्स को रिमूव कर लेंगे। देखिए एक भी स्टिक हमारी चिपकी नहीं है और ये अच्छे से सूख भी चुका है। अब मैं आपको सबसे पहले हेड दिखाती हूँ जो ऊपर का पोर्शन है। देखिए कितनी अच्छी शेप आई है इसकी और एंटीना भी फिक्स हो गया है। अब हम पूरे Caterpillar को बहुत आराम से उठा लेंगे।
बहुत ध्यान से निकालना है इसको। ये देखिए आप कितना परफेक्ट बॉल्स बने हैं इसके। जो साइड्स में आप देख रहे हैं पतले पतले सीमेंट की एक लेयर है, उनको हम चाकू की हेल्प से साफ कर लेंगे और एकदम क्लीन शेप कर लेंगे। अब हम सारे रेता को बाहर निकाल लेंगे पॉट से। इस तरफ आप देख सकते हैं कितना अच्छा एक पॉट की शेप आ गई है। इसमें बहुत आराम से आप सकलेंट्स लगा सकते हैं, स्मॉल प्लांट्स लगा सकते हैं। अब मैंने इसको पूरा पानी से धोकर साफ़ कर लिया है। पूरा रेता हमें निकाल लेना है और अच्छे से इसको पानी से क्लीन कर लेंगे हम। अब हमारा जो थर्ड हम कोट लगा रहे हैं वो हम सिर्फ रेता और सीमेंट का लगाएंगे। वन इस टू वन का हमने रेशियो रखा है। अब ये देखिए आप कितना लाइट वेट है, मैं आपको उठा के दिखा रही हूँ। ये देखिए, और ये हमारा हेड देखिए, इसको मैं आपको लगा के दिखाती हूँ कितना अच्छा बना है ये। इसकी वजह से ही लाइट वेट है क्योंकि ये जो है बिल्कुल अंदर से खोखला है, बट इसकी मजबूती का भी हमें ध्यान रखना है। देखिए इसकी शेप अब अब इसकी मजबूती के लिए जो मैं काम करूँगी वो अंदर की तरफ इसके अंदर थोड़ा सा हम सीमेंट लगा देंगे ताकि इसकी जो थर्ड लेयर है वो भी इस पर लग जाए और ये अंदर से थोड़ा सा और मजबूत हो जाए। अब हम इसके हेड को चिपकाने के लिए पहले इसकी सारी बाउंड्री की लेयरिंग करेंगे और अच्छे से सीमेंट लगा देंगे। अब इसको बिल्कुल परफेक्ट जगह पर रख कर जहाँ पर इसकी शेप बिल्कुल ठीक आ रही है हम इसको पूरा कवर करते जाएंगे। अब एक बार हम फिनिशिंग की लेयर लाने के लिए इसके ऊपर हल्का सा घोल डाल देंगे सीमेंट का। अब हम सीमेंट और सैंड का जो घोल है थोड़ा पतला सा बना लेंगे और जो हमारे पॉट्स की साइड की एजेस हैं उनको भी हम अच्छे से रिपेयर कर कर एक शेप दे देंगे और थोड़ा-थोड़ा हम अंदर से भी इसको लेते चलेंगे।
तो इस तरीके से आपने देखा कि तीन कोट्स मैंने इस प्लांटर में किए हैं, जिसमें एक कोट में मैंने बजरी का यूज़ किया है, बाकी एक में सीमेंट और थर्ड वन जो है वो मैंने लगाया है सीमेंट और सैंड का। तो इस तरीके से अब ये पूरा हमारा जो Caterpillar है रेडी हो गया है। इसको अच्छे से सूखने के लिए छोड़ दिया था। अब ये जब सूख चुका है तो इसकी थोड़ी सी जो है हम सरफेस की स्मूथनिंग कर लेंगे सैंड पेपर की हेल्प से। अब इसको थोड़ी सी स्मूथ फिनिश देने के लिए यहाँ पर मैं पुट्टी का यूज़ कर रही हूँ। ये वॉल पुट्टी का यूज़ करने से काफ़ी स्मूथ सरफेस बन जाता है इसका और ये थोड़ा सा और मजबूत हो जाएगा। अब इसको सरफेस को हमें स्मूथ करना है तो वही सैंड पेपर की हेल्प से इसको हम स्मूथ कर लेंगे। एक्स्ट्रा जो हमारी पुट्टी है उसका पाउडर हम रिमूव कर कर अब हम यहाँ पर क्ले का यूज़ कर रहे हैं। फेविक्रिल मोल्डेड क्ले का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर आइज़ और एंटीना बनाने के लिए। तो अब हम इसकी आइज़ को फेविकॉल की हेल्प से यहाँ पर स्टिक कर लेंगे और इसी तरीके से अब हम एंटीनास पर भी क्ले लगा लेंगे। यहाँ पर मैं एक फ्लावर कटर की हेल्प से एक फ्लावर कट कर कर लगा रही हूँ, जस्ट फॉर decoration. ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो किसी भी और तरह से इसको डेकोरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर कलर करने से पहले मैं सीमेंट प्राइमर का यूज़ कर रही हूँ। सीमेंट प्राइमर करने से एक कलर में फिनिशिंग आ जाती है और हमारा कलर भी कम यूज़ होता है। तो ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा, उसके बाद ही अब इस पर हम कलर करेंगे। यहाँ पर मैं टेराकोटा इमल्शन कलर का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये मैं जो बना रही हूँ Caterpillar ये मेरा ऑर्डर का है और जो उनकी रिक्वायरमेंट थी अकॉर्डिंगली मैं कलर यूज़ कर रही हूँ। तो टेराकोटा कलर का भी बहुत प्यारा लग रहा है। इससे पहले भी मैं दो Caterpillar बना चुकी हूँ। एक मैंने अपने लिए बनाया था पहला वाला, सेकंड मैंने ऑर्डर का था और ये थर्ड वाला भी ऑर्डर का ही बना रही हूँ। तो इस पर जो है मैं, आप देख सकते हैं मैंने पहले भी दो कैटरपिलर्स की वीडियो डाली हुई हैं, तो एक आइडिया हो जाएगा आपको कि किस तरीके से मैंने इस वाले प्लांटर को काफ़ी लाइट वेट कर दिया है और काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है ये। सेकंड मेरा जो Caterpillar था वो भी बहुत ही प्यारा बना था।
और ये वाला भी बिल्कुल डिफरेंट बना है। तो इस तरीके से तीन वैरायटीज़ के Caterpillar मेरे चैनल पर आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप पूरी वीडियोस चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं जो मेरी दो और वीडियोस का है लिंक वो मैं शेयर कर दूंगी, तो आप easily उनको देख सकते हैं। यहाँ पर हम Caterpillar की आइज़ की अच्छे से डिटेलिंग कर लेंगे ताकि देखने में ये और ज़्यादा प्रिटी लगे। अब हम इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर पोल के डॉट्स का यूज़ कर रहे हैं। और इसके बाद मैं छोटे डॉट्स भी लगाऊंगी, जो मेरा नीचे का कलर है। बेस कलर को यूज़ करने के बाद आप देखिए ये और ज़्यादा ही हाईलाइट हो रहे हैं। तो इस तरीके से हमारा Caterpillar पूरा रेडी हो गया है और ये देखने में बहुत ही प्रिटी लग रहा है। आप सबको कैसा लगा ये Caterpillar, अपने कमेंट्स ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरे से। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि मेरी वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। और ऐसी ही वीडियोस मैं एवरी संडे अपलोड करती रहती हूँ। चलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। Till then take care, bye bye.